नमस्कार दोस्तों, Stock Market Study में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूँगा एक ऑयल रिफाइनरी कंपनीज के बारे में, जो देखा जाए तो इंडिया के second largest oil refinery company है। आप सभी जानते हैं ऑयल रिफाइनरी इंडस्ट्रीज में दो सबसे बड़े प्लेयर्स कौन है? रिलायंस। रिलायंस सबसे बड़ा है क्योंकि इसका मार्केट का करीबन करीबन 17 लाख करोड़ का है। तो 17 लाख करोड़ उसके बाद, उस कंपनी के बाद ऑब्वियसली रिलायंस एक प्राइवेट कंपनी है, तो उसके बाद बाकी जितने सारे ऑयल रिफाइनरी कंपनी है वो सारे के सारे कंपनीज एक पीएसयू कंपनी है, मतलब एक पब्लिक सेक्टर कंपनी है, एक गवर्नमेंट कंपनी है। तो उसी से जुड़े हुए इंडिया के सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी के बारे में बात करूंगा। इसका नाम है IOC, मतलब इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। तो IOCL के बारे में आज बात करूंगा क्योंकि इस कंपनी ने एक बहुत बड़ा अपडेट दिया जिसके चलते हुए ऑयल रिफाइनरी कंपनी के इस कंपनी का ग्रोथ और भी बढ़ने वाला है। तो क्या इस ग्रोथ बढ़ने के कारण स्टॉक में निवेश करना चाहिए? क्या अभी बहुत तेजी देखने को मिलेगा? तो सब कुछ मैं डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information update इसी चैनल के माध्यम से मिलता रहेंगे। तो सबसे पहले मैं इस कंपनी के बारे में जो गुड न्यूज़ आया, जो न्यूज़ अपडेट हुआ, उसके बारे में डिस्कस करूंगा, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, हर किसी को देखना चाहिए न्यूज़ को। अगर आपके पास इस कंपनी की हिस्सेदारी है फिर भी देखिए, अगर नहीं है फिर भी देखिए। तो चलो उसी के बारे में डिस्कस कर लेता हूँ। दिग्गज वेबसाइट कौन सा है? माइंड, जो मेरे फेवरेट एक वेबसाइट भी है। इस साइट के माध्यम से अच्छा खासा एक न्यूज़ पब्लिश किया जाता है, तो आप इस साइट को जाकर विजिट करके सारे डिटेल्स चेकआउट कर सकते हैं। तो मैं पूरा क्रेडिट माइंड को दूंगा। यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, आप सभी जानते हैं IOC मतलब इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, इसका आप सभी जानते हैं इंडियन ऑयल। इंडियन ऑयल जितने सारे पेट्रोल पंप्स आपको दिखेगा, आपको बहुत जगह पे इंडियन ऑयल्स का पेट्रोल पंप दिखेगा। और आप पेट्रोल पंप से कौन सा पेट्रोल पंप से ज़्यादा से ज़्यादा पेट्रोल खरीदते हैं आपके गाड़ी के लिए, आपके स्कूटर के लिए, आपके बाइक के लिए, तो मुझे ज़रूर कमेंट करना। मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंडियन ऑयल के ही प्रेफर करता हूँ, उसके बाद एचपी भी प्रेफर करता हूँ। तो अभी देख सकते हैं Indian Oil select Reliance Jio to, यहाँ पे देखिए manage network services for its petrol, यहाँ पे देख सकते हैं पेट्रोल पंप। इसका मतलब इंडियन ऑयल ने एक बहुत बड़ा कोलाबरेट करने का डिसीजन लिया, और वो भी किसके साथ? RELIANCE JIO का। आप सभी जानते हैं अभी इंडिया में नंबर वन कंपनी कौन है? RelianceJio, obviously telecom industries में। तो रिफाइनरी इंडस्ट्रीज में रिलायंस नंबर वन है, टेलीकॉम इंडस्ट्रीज में भी इंडिया के नंबर वन रिलायंस है। तो उसी के साथ हर कोई जुड़ना चाहेंगे। देखिए हमेशा कोई कंपनी हमेशा जब कोई टेंडर देना चाहेंगे वो।
बड़े से बड़े प्लेयर्स के ऊपर टेंडर देना चाहेंगे। तो यही खासियत होता है कोई भी कंपनीज के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से डील्स किया जाएगा। RELIANCE JIO के नेटवर्क सर्विसेज देना पड़ेगा कहाँ पे, पेट्रोल पंप में। आप कहेंगे सर पेट्रोल पंप में नेटवर्क सर्विस के लिए, देखिए आप कोई भी पेट्रोल खरीदने जाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजैक्शन यूपीआई के माध्यम से होते हैं। अभी ज़्यादा से ज़्यादा लोग पेट्रोल खरीदते हैं, अ, कोई भी कार्ड मतलब कोई भी डेबिट कार्ड, कोई भी क्रेडिट कार्ड, साथ ही साथ यूपीआई ट्रांजैक्शन के माध्यम से, जैसे फ़ोन पे से, गूगल पे, अ, भारत पे, इस तरीके से पेमेंट से वो पेमेंट करते हैं। पेटीएम, इस तरीके से पेमेंट से पेमेंट करते हैं। तो इस पेमेंट से मतलब जो प्रोसीजर है वो इजीली एंड क्विकली हो जाए, तो इस तरीके से डिसीजन लिया जा रहा है। आप देख सकते हैं Indian Oil Corporation twenty second December select Reliance Jio, यहाँ पे देखिए manage network services to connect a, यहाँ पे देखिए fifth, fifth of, of its petrol pump network. तो इट सेड इन स्टेटमेंट, मतलब स्टेट स्टेटमेंट के माध्यम से इस तरीके से बातचीत किया जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए select Reliance Jio manage network, वही बात को यहाँ पे बताया जा रहा है। तो मेरे कहने का मतलब है इस तरीके से डिसीजन इसीलिए कंपनी ने लिया क्योंकि आपको देखना है जो डिसीजन लिया गया वो कंपनीज को कितना फ़ायदा है और जिस कंपनी को साथ डील हो रहा है क्या उस कंपनी को फ़ायदा होगा। बिल्कुल रिलायंस को एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा क्योंकि IOC मतलब इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, आप इंडियन ऑयल, ऑयल इंडिया बोल सकते हैं, तो सॉरी इंडियन ऑयल बोल सकते हैं। तो इस तरीके से कंपनीज के ही फ़ायदा जिस तरीके से होगा उसी का फ़ायदा एक बेनिफिट के हिसाब से रिलायंस को भी होगा क्योंकि वो नेटवर्क सर्विसेज देंगे, उसके साथ उसका भी सर्विसेज होगा। तो नेटवर्क सर्विसेज किस तरीके से देंगे, आप सभी जानते हैं रिलायंस का, रिलायंस का जियो फाइबर है। तो जियो फाइबर के माध्यम से हर कोई पेट्रोल पंप में वो अगर जियो फाइबर लगा देते हैं तो उसका टेलीकॉम सर्विस मतलब नेटवर्क सर्विस जो है बहुत हाई फास्ट होगा और वो ट्रांजैक्शन हाई फास्ट कर पाएंगे। तो देखिए बहुत सारे मैं पेट्रोल पंप देखता हूँ जहाँ पे लंबा लाइन देना पड़ता है पेट्रोल भरने के लिए। तो वहाँ पे मेन दिक्कत क्या होते हैं जो पेमेंट सिस्टम का, तो जल्द से जल्द पेमेंट नहीं कर पाते, तो इसीलिए टाइम ज़्यादा लग जाता है। तो इसी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने के लिए इस तरीके से डिसीजन लिया गया। तो मेरे हिसाब से एक पॉजिटिव डिसीजन है। तो क्या इस, इस न्यूज़ के बेसिस में कंपनीज के ऊपर निवेश करना चाहिए? तो, तो उसको दिखाने से पहले मैं इस चीज़ को दिखाना आपको भूल गया। एक्चुअली आप देख सकते हैं किस बेसिस में यहाँ पे जियो ने इस तरीके से कोलैबोरेट किया। देखिए Jio will connect 7200 IOC site, मतलब 7200 जो पेट्रोल पंप है यहाँ पे कंपनी क्या करने वाला है, यहाँ पे एस डी डब्ल्यू ए एन, तो S D W A N इसका मतलब क्या है आप देख सकते हैं software defined wide area network. इसका मतलब दो मतलब हर कोई जगह पे आप नेटवर्क के बिना काम नहीं कर सकते। तो इसी नेटवर्क के आ, मतलब कंटिन्यूसली कराने के लिए और इजीली और हाई नेटवर्क सिस्टम को कैप्चर करने के लिए RELIANCE JIO को कोलैबोरेट किया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं manage service solution, zero touch, यहाँ पे देखिए provisioning and twenty four into seven real time, यहाँ पे देखिए मॉनिटरिंग। तो हर टाइम में मतलब थ्री सिक्सटी फाइव डेज में हर दिन में हर टाइम में इस तरीके से काम करने के लिए ये डील किया गया है। तो मैं एक ही चीज़ कहूँगा इस कंपनी के बारे में, आईओसी मतलब इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन कोई छोटा मोटा कंपनी नहीं। यहाँ पे वन लाख फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास मार्केट कैप है, पी रेशियो बहुत हाई है, return of equity, return of capital employed best level में है। देखा जाए तो डेप्थ ऑफ इक्विटी के बारे में बात करूँ तो बाकी जो पीएसयू कंपनी है उससे थोड़ा सा डेप्थ कम है, मैं फिर भी आपको दिखाऊंगा। सेल्स ग्रोथ बहुत शानदार है, मगर प्रॉफिट ग्रोथ अभी इस साल में डाउन है। कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स भी ठीक ठाक है। कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड पे आउट भी देते रहते हैं। तो कंपनी का देखिए मार्केट कैप एक लाख पाँच हज़ार, मगर कंपनी का इंटरेस्ट वैल्यू दो लाख पैंसठ हज़ार। तो इसका मतलब क्या है, कंपनी के खुद के बिजनेस के ऊपर भी इन्वेस्ट है, बाकी अलग बिजनेस के ऊपर भी इन्वेस्टमेंट करके रखा है। तो उसका मार्केट कैप भी इसके साथ एडिंग हुआ है, तो इसीलिए ज़्यादा मार्केट कैप यहाँ पे दिखा रहा है। कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट को मेंटेन किया। सिर्फ कोविड के टाइम में कंपनी का लॉसेस हुआ और वो भी छोटा मोटा, क्योंकि 1800 करोड़ का लॉस हुआ। जो कंपनी बाईस तेईस पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट कर रहा है वहाँ पे 1800 करोड़ का लॉस उतना ज़्यादा लॉस माना नहीं जाता। तो कंपनी ने एक्स्ट्रा बेनिफिट के हिसाब से बहुत कुछ दिया, बोनस डिविडेंड कंटिन्यूसली देते रहते हैं, बोनस भी दिया, बाईबैक भी दिया, मार्ज भी किया। इस तरीके से गवर्नमेंट कंपनी हमेशा बोनस देकर कस्टमर को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्टिव करते हैं, मतलब रिटेल पब्लिक को अट्रैक्टिव करते हैं। उसके साथ देखिए इन्वेस्टर भी इस कंपनी के ऊपर टिके हुए हैं, जैसे प्रोमोटर के पास 51%, एफ के पास 7%, डी एस के पास 11%, गवर्नमेंट के पास 19.60% और पब्लिक के पास 10.42%। तो ओवर बात करूँ हर किसी के पास इस कंपनी की हिस्सेदारी देखने को मिलेगा। जो चीज़ मैं आपको दिखाना भूल गया, कंपनी का सेल्स ग्रोथ। कंपनी का सेल्स ग्रोथ पॉजिटिव में है, प्रॉफिट ग्रोथ भी पॉजिटिव में है। इस बार कंपनी ने नेगेटिव दिखाया। और एक चीज़ आपको हमेशा देखना चाहिए, इसका कंपटीटर क्या कर रहा है। इसका कंपटीटर के बारे में बात करूँ तो हर कंपनी का जो डेटा है उस हिसाब से बात करूँ तो कंपनी इसके जो डेप्थ है वो RELIANCE JIO से भी ज़्यादा है, मगर बाकी सारे जो पीएसयू कंपनी है उससे कम है। कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स भी बहुत कम है बाकी कंपनीज के कंपैरिजन में। टर्नओवर कंपनी का देखिए, trade receivable, trade receivable company का सत्रह हज़ार करोड़ का आसपास है। इसका मतलब RELIANCE JIO से भी कम है, सॉरी रिलायंस से भी कम है। तो ये बात एक पॉजिटिव माना जाता है, क्योंकि जितना कम रहेगा उतना ही जल्द से जल्द उसको काम करना पड़ेगा और जल्द से जल्द उसको पेमेंट भी करना पड़ेगा।
तो डेप्थ ऑफ इक्विटी के बारे में बात करूँ तो 11.58 मतलब कंपनी को पैसा मिल रहा है 11 दिन के बाद, जो माल बेच रहा है उसके 11 दिन के बाद पैसा मिल रहा है। इस कंपनी के चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो जब से कंपनी स्टार्ट हुआ तब इसका प्राइस था, एडजस्टमेंट प्राइस है एट्टी रुपीज़ के आसपास। आप कहेंगे सर कि 80 में स्टार्ट हुआ था, ऐसे बिल्कुल भी नहीं, कंपनी स्प्लिट भी दिया, बहुत बार बोनस भी दिया उस हिसाब से, और साथ ही साथ डिविडेंड भी दे रहा है, उस हिसाब से यहाँ पे कंपनी का प्राइस एडजस्टमेंट हुआ है। आपको लग रहा है कि डिविडेंड मिलने से प्राइस कुछ एडजस्टमेंट नहीं होगा, डिविडेंड मिलने के बाद भी आपको प्राइस एडजस्टमेंट हो जाता है, क्योंकि उसी से ही तो आपको डिविडेंड मिलता है। अगर डिविडेंड, इसीलिए बड़े-बड़े प्लेयर्स डिविडेंड नहीं चाहता है, इसी एक बड़ा कारण है। उसके बाद देखिए कंपनी का जो प्राइस आ गया था करीबन करीबन छः रुपीज़ के आसपास, कंपनी ने हाई किए थे करीबन एक सौ साठ रुपीज़ के आसपास, अभी कंपनी का प्राइस चल रहा है सेवेंटी सेवन रुपीज़ के आसपास। तो जितने सारे लोग बीस साल तक निवेश करके रखे थे उसको अच्छा खासा रिटर्न मिला, और जितने सारे लोग टॉप लेवल में खरीद के रखे हैं वो कह रहे हैं कि सर मैं बर्बाद हो जाऊँगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। इस तरीके से सिनेरियो पहले भी हो चुके हैं, इस तरीके से सिनेरियो को वो कंट्रोल भी हो जाएगा। तो आप इस तरीके से कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं तो एक बार सोच समझ के कंटिन्यू करिएगा, क्योंकि पीएसयू कंपनी है, यहाँ पे जल्द जल्दबाजी करके आपको रिटर्न चाहिए, मतलब जल्द से जल्द रिटर्न चाहिए, तो इस तरीके से होता नहीं। तो आप एक बार रिसर्च करना, उसके बाद निवेश करना। तो मिलते हैं इसी तरीके से नया स्टॉक लेके। तो मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।